क्या आप जानते हैं वहीदा की पहली फिल्म रोजुलू मराई का प्रीमियर हैदराबाद में हुआ था जहां हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के नामी फिल्म मेकर गुरुदत्त भी मुझूद थे प्रीमियर में गुरुदत्त ने जैसे ही वहीदा का अभिने देखा तो वे बहुत इंप्रेस हो गए और इसके बाद में उन्हों ने पहली मुलकात के दोरान उन्होंने वहीदा को आने का ओफर दे दिया मुंबई पहुचते ही उन्हें गुरुदत के असिस्टेंट रहे राज घोसला की फिल्म CID में देवानन्द के साथ में लीड रोल दे दिया गया मतलब आप समझ सकते हैं कि वहीदा रह्मान को जो बड़ा ब्रेक मिला वो देवानन्द की फिल्म में मिला जिसका नाम था CID इसके अलावा वहीदा रह्मान का मानना था कि उनके शरी रिविलिंग कपड़ों के लिए मुनासिब नहीं है फिल्में तो बहुत दूल की बाते वहीदा रह्मान ने कभी असल जिन्दगी में भी स्लीवलेस कपड़े नहीं पहने हैं वहीदा का चाम और हुना गयसा था कि फिल्म मेकर्स उनकी हर शर्ट पर गाजी होते थे और वह अपनी सादगी के लिए ही जानी जाती था